Hello friends, welcome to my channel.
दोस्तों, एक दिन जब मेरे घर अचानक आई शाकाहारों की टोली, तो मैं झटपट उठी और खुद से बोली, चलो इन्हें खिलाते हैं आज कौली की लॉली। तो फ्रेंड्स, ये कौली की लॉली बनाने के लिए ऑफ कोर्स हमें cauliflower की जरूरत है। यहाँ हमने एक medium size की cauliflower ले ली है, जिनको हमें बड़े पीसेस में काट लेना है। और हाँ, याद रहे डंठल को भी साथ में रखना है। ये कटी हुई हमारी cauliflower को हमें ब्लांच कर लेना है। फिर साथ में इनमें डाल रही हूँ एक अच्छे अमाउंट का salt और हाफ टी स्पून अदरक पेस्ट।
ये देखिए हमारी ये cauliflower ब्लांच हो चुकी है। हमें इन्हें स्ट्रेन कर लेना है। ये हमारे स्ट्रेन cauliflower है।
इन्हें मैं ठंडे पानी से वॉश करूंगी ताकि ये ओवर कुक ना हो और इनकी अंदर की मॉइस्चर भी बनी रहे।
जब तक हमारे cauliflower ठंडे हो रहे हैं, हमें अपनी बैटर की तैयारी कर लेनी है, जिनके लिए हमने यहाँ पे वन थर्ड कप मैदा लिया है और मैं ले रही हूँ वन फोर्थ कप कॉर्नफ्लोर। इनमें जाएंगे salt अपने टेस्ट के according, half teaspoon chilli flakes, half teaspoon pepper powder और मैंने हाफ टी स्पून मिक्स्ड हर्ब का भी यूज किया है। मिक्स कर लेते हैं और बना लेते हैं इनकी एक स्लाइट थिक बैटर। ये बन गए हमारे बैटर और इनकी कंसिस्टेंसी ऐसी ही रहनी है। इन्हें भी करते हैं साइड और कर लेते हैं तैयार अपने cauliflower को। तो यहाँ पे cauliflower को तैयार करने के लिए हमने यहाँ पे कुछ toothpicks लिए हैं। हमें अपने cauliflower को इस तरह से लेना है और और इस तरह से अपने टूथपिक को इनमें इंसर्ट कर देना है। इसी तरह से हमें अपनी तमाम cauliflower की फ्लावर को रेडी कर लेना है। अब करते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ स्टेप ऑन। ये देखिए हमारी cauliflower, ये बैटर, यहाँ हमने ले लिया है ब्रेड क्रम्ब। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी सारी Ingredients रेडी है ये कॉली की लॉली बनने के लिए। अभी हमें इस तरीके से अपने बैटर में cauliflower को डिप कर देना है अच्छी तरह से और एक्स्ट्रा बैटर को इस तरह से ड्रेन कर लेना है। और अब बारी है इनमें ब्रेड क्रम्ब को जाने की। इसी तरह से थोड़ी सी रेस्ट देंगे और दूसरे को भी तैयार कर लेंगे और इसी तरह से हमें अपने सारे cauliflower को रेडी कर लेना है। अब हम इन्हें करेंगे फ्रिज पंद्रह से बीस मिनट के लिए। पंद्रह से बीस मिनट के लिए इन्हें फ्रिज करना बहुत जरूरी है अच्छे रिजल्ट के लिए। फिर हम इन्हें करेंगे डीप फ्राई। ये पंद्रह मिनट भी गुजर चुके हैं और तेल भी हमारी गर्म हो चुकी है। अब बारी है इनको डीप फ्राई करने की। ये देखिए फ्रेंड्स, किस तरह से हमारी ये कॉली फ्राई हो रही है।
जो फ्राई हो चुके हैं उन्हें मैं निकाल ले रही हूँ। बाकियों को भी हमें इस तरह से फ्राई कर लेना है। फ्रेंड्स, जब तक ये हमारे बाकी के ये लॉली फ्राई हो रहे हैं, हमने इन्हें थोड़ी सी डेकोरेटिव अंदाज में रेडी कर लिया है। यहाँ हमने एल्युमिनियम फॉइल का यूज किया है। देखिए इस तरह से यहाँ हमने इस तरह से एल्युमिनियम फॉइल का यूज किया है। सारी लॉली तैयार हो चुकी है। करते हैं फ्लेम को ऑफ और प्लेटिंग की तैयारी। ये देखिए फ्रेंड्स, आपके सामने तैयार है ये कॉली की लॉली। तो कैसी लगी हमारी रेसिपी आपको? अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर की भी रिक्वेस्ट है।
Thanks for watching.